Hello all of you and very good morning. आज का हमारा जो वीडियो है वो केंद्रीय budget 2021-22 पर है और आप सभी जानते हैं कि हम मार्च 2021 के अंतर्राष्ट्रीय क्रोनोलॉजी को कंप्लीट कर रहे हैं। इसमें हमने जो चार पार्ट्स पढ़े हैं उसमें हमने जो लास्ट पार्ट था उसके अंदर हमने budget का मेजर पोर्शन जो था, यानी कि जहाँ पर आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी थी कि budget आखिरकार budget की संरचना क्या होती है, स्ट्रक्चर क्या होता है, उसमें मैंने आपको राजस्व प्राप्तियाँ, राजस्व व्यय, कहाँ से राजस्व प्राप्तियाँ होती है, टैक्स, नॉन टैक्स, वो सारी चीज़ें मैंने एक चार्ट के माध्यम से आपको बताई थी। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखने से पहले आप उस पुराने वाले वीडियो को देखिए, उससे आपको क्या है कि budget की संरचना का पता चल जाएगा। तो आज हम जो घाटे पड़ने वाले हैं, budget के जितने भी घाटे होते हैं वो सारे आपको समझने में आसानी रहेगी। ठीक है, तो अगर आप budget को पूरी तरीके से डिकोड करना चाहते हैं अपने दिमाग में तो इन दो वीडियोस को अगर आप ध्यान से देख लेंगे तो आपका वन फॉर ऑल जब भी आप budget पढ़ेंगे आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि क्या जो है budget की कहानी चल रही है। तो इस ब-, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इस मैगजीन का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा Telegram channel study for RAS and IAS उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आपको सभी मैगजीन्स के पीडीएफ, मेरे द्वारा लिखे गए आर्टिकल्स और भी यूपीएससी आरएस से रिलेटेड जो बुक्स है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं या जो न्यूज़ आती हैं, उन सबको हम वहाँ पे अपडेट करते हैं। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे लिख सकते हैं study for RAS and IAS channel पे, और या फिर आप मुझे मेल कर दीजिए Kanwar Hitendra at the rate Gmail dot com पे। तो ये थी इन्फॉर्मेशन। अब हम चलते हैं आगे budget के ऊपर। तो देखिए, सबसे पहले आज हम जो है इस budget में पढ़ेंगे वो है इन आंकड़ों को जो है हम समझेंगे कि आखिरकार ये जो घाटे होते हैं, देखिए घाटे हमको कौन-कौन से पढ़ने हैं। तो सबसे पहले हमको पढ़ना है, अ, budgetdeficit, जिसको हम कहते हैं budget घाटा, budget घाटा। उसके बाद हम पढ़ेंगे fiscaldeficit, यानी कि जो आपका होता है राजकोषीय घाटा, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ेंगे एफआरबीएम एक्ट क्या है, और फिर हम पढ़ेंगे primarydeficit, फिर इफेक्टिव revenuedeficit, और एक लास्ट में बचता है revenuedeficit, जो कि तो नॉर्मल ही है। तो उनको थोड़ा सा, अ, जो आंकड़े, अ, अ, budget के अंदर दे रखे हैं एक्चुअली में, उनको देख करके हम जो है उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो हम देखते हैं सबसे पहले हमारा budget घाटा। Budget घाटा आखिरकार क्या है? तो देखिए, budget घाटा जो होता है, budgetdeficit, जिसको आप बीडी लिख सकते हैं, तो budget घाटा जो हमारा होता है उसका फॉर्मूला होता है। तो budgetdeficit के लिए अब आप यहाँ देखिए, यहाँ हम देखते हैं इसका budgetdeficit का सिंपल से एक पहली चीज़ तो फॉर्मूला ये होता है कि आपकी कुल राजस्व प्राप्तियाँ कितनी हैं, टोटल रेवेन्यू रिसिप्ट्स कितने हैं, ठीक है, और टोटल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कितना है, ठीक है। इन दोनों को जब हम माइनस कर देंगे, यानी एक्सपेंडिचर में से जब यानी कि आप व्यय में से प्राप्तियों को माइनस कर देंगे तो जाहिर सी बात है कि आपका घाटा आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ देखिए आप, ये है आपकी कुल प्राप्तियाँ कितनी है? Thirty four, thirty four lakh crore के समथिंग है। उसको पूरा याद करने की ज़रूरत नहीं है, याद भी नहीं करना, मैं तो जस्ट बता रही हूँ कि आपको पता रहे। यहाँ आप देखिए ये 2021-22 का आंकड़ा है, ठीक है, 2020-21 का नहीं देखना, 21-22 का देखिए budget अनुमान में। तो यहाँ जो कुल व्यय, कुल प्राप्तियाँ हैं हमारी वो है 34 लाख करोड़ के समथिंग, और कुल व्यय जो है हमारा वो भी सेम है 34 लाख करोड़ के समथिंग। तो हमारा जो budgetdeficit है वो हो जाता है ज़ीरो, ठीक है। अगर आप एक्सपेंडिचर में से, कुल एक्सपेंडिचर में से, टोटल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में से टोटल आपका, अ, जो आपका प्राप्तियाँ हैं यानी कि जो रिसिप्ट्स हैं उनको माइनस कर देंगे तो आपका आंसर आएगा ज़ीरो। तो अब budget घाटा हमेशा जो है ज़ीरो रहता है, ये आपको पता होना चाहिए। budgetdeficit जो है हमारा हमेशा क्या रहता है, ज़ीरो रहता है। अब ऐसा क्यों, अब ज़ीरो ही रहता है तो फिर इतना, अ, बवाल खड़ा करने की ज़रूरत क्या है? तो देखिए इसमें एक चीज़ है, और वो चीज़ ये है, उसके लिए हमको fiscaldeficit समझना पड़ेगा कि जब भी हमने, अब आप कल वाला चार्ट याद कीजिए, जब सरकार होती है तो सरकार का जो टोटल रेवेन्यू रिसिप्ट्स होता है यानी कि जितनी भी उसको राजस्व की प्राप्तियाँ होती हैं, ठीक है, वो इतनी ज़्यादा अधिक नहीं होती कि वो जितनी भी हमारी ज़रूरत है उनको पूरा कर पाए, ठीक है। यानी हमारा एक्सपेंडिचर हमेशा क्या होता है, ज़्यादा रहता है, ठीक है। अब उस एक्सपेंडिचर का जो, अ, प्रॉब्लम होता है यानी कि यहाँ पर जो गैप होता है रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर के बीच में, उस गैप को भरने के लिए सरकार क्या करती है, बोरोइंग करती है। बोरोइंग का मतलब होता है कि कहीं ना कहीं से उन चीज़ों को, उस मनी को जो है सरकार लेकर के आती है, अलग से उसको, उसको जो है कहीं पे इंटरेस्ट से लेकर के आएगी, कहीं मार्केट से बोरो करेगी, आरबीआई से बोरो करेगी या किसी बैंक से करेगी या फॉरेन इन्वेस्टर से करेगी। इस प्रकार से जो है बोरोइंग की जाती है। उस बोरोइंग से जो है ये जो दोनों के बीच का जो अभी गैप हमने देखा था यानी कि राजस्व व्यय और राजस्व, अ, प्राप्ति, इनके बीच में जो, अ, जो हमारे जो क्या कहते हैं उसको, जो गैप चलता है उसको मार्केट बोरोइंग से पूरा किया जाता है। उस मार्केट बोरोइंग से जो गैप पूरा किया जाता है उसी को हम fiscaldeficit के अंदर कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो जब वो मार्केट, अ, बोरोइंग से उस गैप को पूरा कर लिया जाता है, इसीलिए आपका जो budget घाटा है वो क्या हो जाता है, ज़ीरो, ठीक है। कि आपने जो कमी रह गई थी, अब इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे मान लीजिए budgetdeficit है, उसमें हमारा रेवेन्यू रिसिप्ट जो आ रहा है, अ, वो आ रहा है हमारा 60 लाख करोड़ रुपए, ठीक है। और हमारा यहाँ पर जो हमारा एक्सपेंडिचर है वो 70 लाख करोड़ रुपए, ठीक है। यानी 10 लाख करोड़ रुपए का जो है बीच में गैप चल रहा है। ये कहाँ से आया? हमारे पास तो रेवेन्यू में हमारे आने वाली जो हमारा राजस्व, अ, राजस्व हमारी प्राप्तियाँ थी वो तो 60 लाख करोड़ ही है, तो ये 70 लाख करोड़ का एक्सपेंडिचर है, यानी कि हमको तो 10 लाख करोड़ का घाटा हो रहा है यहाँ पे सीधा सीधा, हमको इसको करना है ज़ीरो, ठीक है। तो हम ये 10 लाख करोड़ रुपए जो है सरकार कहाँ से लाई है, मार्केट से बोरो करके लाई है, ठीक है। तो मार्केट से बोरो करने का क्या मतलब है, या तो अपने सॉवरेन बॉन्ड जारी कर देगी, या आरबीआई से लोन ले लेगी, या कहीं, अ, जो है किसी ना किसी, अ, वर्ल्ड इंस्टीट्यूशन से लोन ले लेगी। इस तरीके से जो है सरकार ये पैसा लेकर के आती है, इसको हम बोलते हैं मार्केट बोरोइंग। इसको जो है अब इसमें रेवेन्यू के, क्योंकि हम लेकर के आए हैं तो हम इसको प्राप्तियों में जोड़ लेंगे। जब प्राप्तियों में जोड़ लोगे तो यहाँ व्यय और प्राप्तियाँ दोनों समान हो जाएंगी, यानी कि ये ज़ीरो हो जाएगा। ये सिर्फ एक उदाहरण था, अब आप यहाँ देख सकते हैं इसको। अब मैं आपको जो, अ, हमारा जो budget आया है उस budget में एक्चुअली मैं दिखाती हूँ कि वहाँ पर बोरोइंग किस प्रकार से की गई है।
अब देखिए यहाँ पर तो fiscaldeficit की बात की गई है, लेकिन मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ कि इन्होंने जो देखिए ये budget से मैंने लिया है, ये स्क्रीनशॉट वहाँ का है। अब देखिए इसमें यहाँ पढ़िए आप, we have funded this through government borrowings, government की borrowings, multilateral borrowings, small saving fund, short term borrowings, ठीक है, इस प्रकार की बोरोइंग करके जो है ये खड्डे को भरने के लिए ये लोग लेकर के आते हैं, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे fiscaldeficit. तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो fiscaldeficit होता है, यानी कि जिसको आप बोलते हैं राजकोषीय घाटा, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, ये आपको पता होना चाहिए fiscaldeficit क्या होता है। तो fiscaldeficit जो हमारा होता है वो हमारा होता है budget घाटा, और उसमें आप डेप्ट बोरोइंग को जोड़ लीजिए, ठीक है। डेप्ट बोरोइंग यानी कि जो आप कर्जा लेकर के आ रहे हैं, जो मार्केट से आप बोरो करके ला रहे हैं, उसको जब आप जोड़ लेंगे budget, budgetdeficit के अंदर तो वो आपका हो जाएगा fiscaldeficit. इसके अलग-अलग फॉर्मूलाज निकाले जाते हैं, वो भी आप याद कर सकते हैं, लेकिन अभी वाला जो है ये वाला ज़्यादा ठीक है कि budgetdeficit के अंदर जब आपका आप मार्केट, अ, सॉरी डेप्ट बोरोइंग को जब आप ऐड कर लेंगे तो आपका fiscaldeficit हो जाता है। तो इस बार के लिए अगर आप देखें तो वो आंकड़ा कितना है, 15 लाख करोड़ का, 15 लाख करोड़ रुपए जो है वो लोन में लेकर के आए हैं, यानी कि बोरो करके लाए हैं, डेप्ट बोरोइंग हुई है, ठीक है। अब आप याद कीजिए जब मैंने budget वाला वो चार्ट पढ़ाया था तो ब-, उसमें जब कैपिटल एक्सपेंडिचर आप पढ़ रहे थे, यहाँ पे एक्सपेंडिचर पढ़ रहे थे, उस एक्सपेंडिचर में नीचे ही नीचे जो था एक कॉलम था जिसमें हमने डेप्ट बोरोइंग लिख रखा था, यानी कि सरकार कहाँ से प्राप्त करती है, बोरोइंग से, ठीक है। तो वो बोरोइंग यहाँ पर बताई गई है, ठीक है। तो वो हो गया आपका fiscaldeficit. अब fiscaldeficit का प्रतिशत कितना है वो भी हमें याद होना चाहिए, वो आंकड़ा हमारे काम का है, ठीक है। फॉर्मूले से ज़्यादा काम का है कि fiscaldeficit GDP का कितना प्रतिशत रहा है, ये आजकल पूछ लेते हैं, मतलब पहले भी पूछते थे, आजकल क्या। तो fiscaldeficit के लिए आप प्रतिशत निकालने के लिए फॉर्मूला क्या है, तो देखिए कितनी बोरोइंग करके लाए हम, 15 लाख करोड़ लेकर के आए, ठीक है। उसको आप नॉमिनल जीडीपी से डिवाइड करिए, नॉमिनल जीडीपी है हमारी 222 लाख करोड़, ठीक है। इसका प्रतिशत जब आप निकालेंगे तो निकलेगा 6.8 प्रतिशत, 6.8, ठीक है। यानी कि हमारा जो fiscaldeficit रहा है, राजकोषीय घाटा इस बार रहा है, वो जीडीपी का 6.8% रहा है। अब ये यहाँ पर मैंने एक वर्ड यूज़ किया नॉमिनल जीडीपी। तो देखिए ज-, जो जीडीपी होती है वो आप जानते हैं सकल घरेलू उत्पाद। तो नॉमिनल सकल घरेलू उत्पाद क्या होता है, ऐसा जीडीपी जिसको कि आप इन्फ्लेशन से एडजस्ट नहीं करते हैं, ठीक है, without adjusting the inflation. Inflation यानी क्या होता है, मुद्रास्फीति। जिस जीडीपी को आप मुद्रास्फीति से एडजस्टेड नहीं होती है उसको हम बोलते हैं नॉमिनल जीडीपी। उस नॉमिनल जीडीपी से अगर आप भाग दे देंगे किसका, आपने जो बोरोइंग किया मार्केट से, तो आपका निकल जाएगा क्या, fiscaldeficit का प्रतिशत, यानी कि 6.8% जो कि हम देखने में आ रहा है। तो ये हो गया इसमें पहली चीज़। दो कंसेप्ट हमने पढ़े, एक तो हमने पढ़ा budget घाटा, budgetdeficit, जो कि हमेशा ज़ीरो रहता है। ज़ीरो क्यों रहता है कि जितनी भी हमारे राजस्व एक्सपेंडिचर होता है उसमें से अगर आप राजस्व, अ, व्यय को माइनस करते हैं, टोटल, टोटल, टोटल है यहाँ पे, ठीक है, जब माइनस करते हैं यहाँ पर कुल प्राप्तियों में से, सॉरी कुल एक्सपेंडिचर में से जो हमारा टोटल एक्सपेंडिचर है उसमें से आप टोटल हमारा जब रेवेन्यू माइनस करते हैं, टोटल रिसिप्ट्स माइनस करते हैं, तब हमारा जो आता है उसको हम बोलते हैं budgetdeficit, जो कि हमेशा ज़ीरो रहता है। ज़ीरो क्यों रहता है? क्योंकि हम मार्केट से बोरोइंग करते हैं। ये मार्केट से बोरोइंग जो होती है यही हमारा fiscaldeficit होती है, ठीक है, कि हम इतने प्र-, इतने लाख करोड़ का जो है फिस्कल घाटा है, राजकोषीय घाटा हमारा खड्डा चल रहा है अभी भी, कि हमारे पास इतना पैसा नहीं है कि हम उसको बोरो करके लाते हैं बाहर से और तब जा कर के हमारी योजनाओं में उसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा fiscaldeficit का कॉन्सेप्ट और ये हो गया budgetdeficit का कॉन्सेप्ट। अगर आपको फिर भी इसमें कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, उसको कल जब वीडियो बनाएंगे तो उसको दोबारा से एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। अच्छा, अब एक चीज़ और क्वेश्चन आता है कि जो fiscaldeficit होता है यानी राजकोषीय घाटा जो होता है वो इतना खतरनाक क्यों है हमारे लिए, जो है ख़राब क्यों होता है, उसकी क्या समस्या है, ऐसी भी क्या बात हो गई कि fiscaldeficit बाहर से कर्जा लेना क्या गुनाह थोड़ी है, ठीक है। तो अब देखिए गुनाह नहीं है, लेकिन इसमें एक चीज़ होती है, जब भी हम हमारा राजकोषीय घाटा बढ़ता है, ठीक है, तो उस घाटे के लिए अब सरकार क्या करेगी, लोन लेने जब आप जाते हैं कहीं पे तो आपको क्या रखना पड़ता है, अपना चेक देना पड़ता है या फिर अपने कुछ एसेट्स को आपको गिरवी रखना पड़ता है, जैसे आप गोल्ड गिरवी रखते हैं, अपना घर गिरवी रखते हैं या जो भी रखते हैं, तो उसमें जो है उससे क्या होता है, उस उससे क्या होता है कि जब भी जो सरकार होती है तो जब भी वो कहीं से लोन लेगी तो अपने सॉवरेन बॉन्ड जारी करेगी, ठीक है, सॉवरेन बॉन्ड जारी करती है। तो जब सॉवरेन बॉन्ड जारी करते हैं गवर्नमेंट या आरबीआई से जब लोन लेना हो या फिर किसी बैंक से लोन लेना हो तो सॉवरेन बॉन्ड जारी करती है। इस सॉवरेन बॉन्ड की जब रेटिंग होती है, रेटिंग करती है जो वित्तीय संस्थाएं होती हैं वो रेटिंग भी करते हैं। आपने सुना होगा जैसे कि कई सारी रेटिंग एजेंसीज है, जैसे मूडीज़ है, ठीक है, स्टैंडर्ड एंड पुअर्स है, ये सब जो है हर इंटरनेशनल मार्केट में जितने भी गवर्नमेंट होती है गवर्नमेंट के बॉन्ड्स की रेटिंग करती है। तो जब सरकार ऐसे बॉन्ड जारी करती है तो जितना राजकोषीय घाटा बढ़ता जाता है तो उसकी बॉन्ड की जो रेटिंग होती है ना वो कम हो जाती है। सबसे तगड़ी रेटिंग होती है अमेरिकन, अमेरिकन बॉन्ड की, अमेरिकन सॉवरेन बॉन्ड की, वो हमेशा ट्रिपल ए में रेटिंग चलती है। हमारे भारत की रेटिंग बी में चलती है, ट्रिपल बी के अंदर, ठीक है, इससे भी वर्स्ट हो सकती है। और जब अब अच्छा एक बात बताइए कि जब बॉन्ड की रेटिंग कम हो जाएगी तो हमारा क्या, क्या, क्या घाटा है, हमें क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम ये है कि विदेश से निवेश नहीं आएगा। कोई भी इन्वेस्टर अगर निवेश करने की सोचेगा तो वो पहले ये देखेगा कि अरे यहाँ, यहाँ की तो रेटिंग ही बहुत ख़राब चल रही है, यहाँ निवेश करने का क्या फ़ायदा, ठीक है। अगर मान लीजिए आरबीआई को ये बॉन्ड जो है गवर्नमेंट चिपकाती है कि हाँ भाई आप जो है हमको लोन दे दीजिए, तब आरबीआई भी जो है परेशान होगा। क्यों? क्योंकि आरबीआई को जो है यहाँ पर नए जो है न्यू करेंसी जो है वो उसको पब्लिश करके जो है प्रिंट करके गवर्नमेंट को देनी पड़ेगी। तो अब एसेट कुछ क्रिएट हो नहीं रहा है और ये जो है, अ, गवर्नमेंट को लोन, अ, जो है उस तरीके से जा रहा है, मतलब नॉर्मल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं जा रहा है। तो उससे क्या होगा कि हमारा जो है, अ, डिमांड पुल इन्फ्लेशन भी जो है हमारे यहाँ पर देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि लोगों के हाथ में अगर ज़्यादा पैसा आ गया और चीज़ें इतनी है ही नहीं, तो वो क्या होता है, डिमांड पुल इन्फ्लेशन होता है, ठीक है। यानी कि ज़रूरत तो है, ठीक है, पैसा है, लेकिन जो डिमांड है वो पूरी नहीं हो रही है, ठीक है। तो वो एक इन्फ्लेशन को भी जो है बढ़ावा देगा। तो एक तरीके से विशियस साइकिल बन जाएगा जिसमें कि इकोनॉमी जो है बहुत उसकी स्थिति ख़राब हो जाएगी। यानी कि यहाँ पर जो fiscaldeficit है वो इसीलिए ख़राब है क्योंकि एक तो सॉवरेन बॉन्ड रेटिंग गिर जाती है और उसके लिए अगर जब है आ, हमारे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कम आता है और आरबीआई से जब अगर लोन लेंगे हम तो आरबीआई से क्या होगा कि हमारे यहाँ पर एसेट का क्रिएशन तो होगा नहीं, लोन की मात्रा बढ़ रही है, यानी लोगों के हाथ में पैसा भी जो है सरकार क्या करेगी उस पैसे का, हम अपनी स्कीम्स में ही तो चलाएगी। तो लोगों के पास में हाथ में जब पैसा आ जाएगा लेकिन मार्केट के अंदर वो डिमांड डिमांड तो है लेकिन यहाँ पर क्या है सप्लाई उतनी अधिक नहीं है, तो ये डिमांड पुल इन्फ्लेशन भी हमारे यहाँ पर देखने को मिलेगा और इन्फ्लेशन जो है ख़राब होता ही है किसी भी इकोनॉमी के लिए। तो यहाँ पर ये चीज़ समझने वाली थी fiscaldeficit क्यों ख़राब है, budget घाटा क्या होता है। तो आपको, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ ये आंकड़ा आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर ये चौंतीस लाख करोड़ के समथिंग जो आंकड़ा है ये बराबर कैसे है, ठीक है, मार्केट बोरोइंग से ये आंकड़े को समान किया जाता है। अब तो दो चीज़ें हैं जो कि बड़ी सरल सी हैं, उसको तो हम वैसे ही पढ़ लेंगे। तो देखिए एक है हमारा primarydeficit, प्राथमिक घाटा, primarydeficit, एक तो पेन नहीं चलता इस पर, primarydeficit, ठीक है। primarydeficit क्या चीज़ है? primarydeficit का फॉर्मूला होता है जब हम राजकीय कोषीय घाटा यानी fiscaldeficit में से हमारे आज के और कई पुराने जो इंटरेस्ट पेमेंट है, ब्याज की जो हमारी पेमेंट होती है उसको माइनस कर देते हैं तो हमारा निकल जाता है primarydeficit, ठीक है। तो primarydeficit जो हमारा होता है, अब देखिए fiscaldeficit मैंने आपको बताया था, मैं एक बार लिख देती हूँ, प्राथमिक घाटा, प्राथमिक घाटे का फॉर्मूला होता है जब हम राजकोषीय, राजकोषीय घाटे में से माइनस कर देते हैं ब्याज, ठीक है। तो अब देखिए हमारा जो राजकोषीय घाटा है वो हमने अभी निकाला था पंद्रह लाख करोड़, fiscaldeficit निकाला था अभी। इसमें से जब हमने हमारा इंटरेस्ट पेमेंट मगर अगर आपको बताऊं तो वो है हमारा आठ लाख करोड़। अब ये जो आंकड़े मैं यहाँ बता रही हूँ अगर इस मैगजीन में दिखते हैं तो ठीक है, वरना आप budget डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ आपको दिख जाएंगे, वहाँ आप कंफर्म कर सकते हैं। तो ये जो ब्याज है हमारा वो है आठ लाख करोड़ के समथिंग। तो इसमें से हम जब माइनस करेंगे तो आएगा कितना आंसर, सात लाख करोड़। इसका अगर आप प्रतिशत निकालेंगे तो आएगा तीन पॉइंट एक प्रतिशत, ठीक है, थ्री पॉइंट वन परसेंट। अब ये प्रतिशत आपको याद रखना है कि प्राथमिक घाटा कितने प्रतिशत है, तो तीन पॉइंट एक प्रतिशत है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इसका आंसर। तो प्राथमिक घाटे का फॉर्मूला पता चल गया। fiscaldeficit यानी राजकोषीय घाटे में से आप इंटरेस्ट पेमेंट यानी कि ब्याज की जो आपकी जो आप देनदारियां हैं उसको माइनस कर दीजिए तो आपका क्या निकल जाएगा, primarydeficit. अब देखिए primarydeficit का जो कंसेप्ट है ये नाइनटीन नाइन्टी थ्री के अंदर जो मनमोहन सिंह की सरकार है वो लेकर के आई थी, ठीक है। क्यों लेकर के आई थी? तो सीधी सी बात यह है कि आंकड़ों में जितना कम आप घाटे को दिखा सकते हैं उतना सरकारें दिखाने की कोशिश करती है ताकि उनकी सरकार का जो है क्रेडिट बढ़ सके। तो इसीलिए जो है ये इतने प्रकार के ये लोग चीज़ें लेकर के आते हैं। अब देखिए एक और फॉर्मूला होता है, इसको हम बोलते हैं इफेक्टिव revenuedeficit. इसमें कुछ खास नहीं है, इसमें जो है आपको जो है फॉर्मूला याद रख लीजिए। इसका फॉर्मूला है revenue receipt minus grants in capital assets, grants in capital asset.
पूंजीगत जो संपत्तियां हैं उसमें व्यय, जिसको हम बोलते हैं ग्रांट्स इन कैपिटल एसेट्स, ठीक है। ऊपर है रेवेन्यू रिसिप्ट यानी राजस्व की प्राप्तियां minus grant in capital asset, उसको हम बोलते हैं इफेक्टिव revenue deficit, ठीक है। एक डेफिसिट और बच गया जिसको हम बोलते हैं revenue deficit. सिंपल सा है revenue deficit. तो उसमें क्या होता है कि आपका जो एक्सपेंडिचर होता है, टोटल एक्सपेंड सॉरी एक्सपेंडिचर जो होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, उसमें से आप जो है रेवेन्यू टोटल रेवेन्यू रिसिप्ट्स को माइनस कर दीजिए, ठीक है। रेवेन्यू, revenue deficit जो होता है, राजस्व घाटा जो होता है, उसमें आप क्या कीजिए कि आपका जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हुआ है उसमें से रेवेन्यू रिसिप्ट्स को माइनस कर दीजिए, तो आपका राजस्व घाटा निकल आएगा, ठीक है। तो ये हो गया एक फार्मूला। अब मैं एक चीज़ बताना भूल गई थी जिसको हम बोलते हैं F R B M act. F R B M act ये 2003 में आया था, ठीक है। अच्छा, F R B M act जब आया था, ये क्यों आया? तो आपने जब राजकोषीय घाटा पढ़ा था, याद कीजिए fiscaldeficit, तो इसमें राजकोषीय घाटा बहुत व-, म, किसी भी इकोनॉमी के लिए जो है बहुत ही खतरनाक होता है, ये हमने पढ़ लिया है। इकोनॉमी को ख़राब करता है, कम से कम मार्केट बोरोइंग होनी चाहिए, ये हमने पढ़ लिया था। तो इसी को, इसी पर स्टडी करके ये एक्ट बनाया गया था जिसको हम बोलते हैं fiscal responsibility budget management act 2003, जिसको आप F R B M act के नाम से जानते हैं। इस एक्ट के माध्यम से ये कहा गया कि जो भी स्टेट गवर्नमेंट है या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसको अपने राजस्व का 3% जो है वो fiscaldeficit रखना है, यानी कि राजस्व घाटे को कितना रखना है, 3% से अधिक नहीं होने देना है, ठीक है। हालांकि ये टारगेट अचीव नहीं हो पाया है, जब से रखा है तब से अचीव नहीं हो पाया है, लेकिन ये एक टारगेट रखा गया है कि जो राजस्व घाटा है उसको 3% से अधिक नहीं होने देना है। अब हम एक चार्ट पढ़ेंगे, उस चार्ट के माध्यम से हम समझेंगे कि कौन-कौन से घाटे जो है कितने कितने प्रतिशत पर हैं, और उन प्रतिशत को आप याद कर लीजिएगा क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है। अब आप यहाँ पर देखिए, आपको दिखाई दे रहा होगा, देखिए ये ऊपर मैंने लिखा है fiscal responsibility and budget management. तो ये जो एक्ट है इसने कहा है कि यूनियन गवर्नमेंट को फ-, जो अपना फा-, अ, fiscaldeficit है यानी राजकोषीय घाटा है उसको जीडीपी का कितना प्रतिशत रखना है, 3% रखना है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। अब नीचे अगर आप देखेंगे तो आपको दिखाई देगा यहाँ पर लिखा है fiscaldeficit, यहाँ revenuedeficit, यहाँ इफेक्टिव revenuedeficit और यहाँ primarydeficit। इन तीनों के प्रतिशत जो है हर साल के दे रखे हैं, 2009-10 से लेकर के 2021-22 तक के आंकड़े दे रखे हैं। सारे याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप यहाँ देख रहे हैं कि ये जो है, ये देखिए यहाँ ये बढ़ रहा है। दो हज़ार इक्कीस बा-, बीस इक्कीस की बात करें, यानी कि पिछले साल की बात करें तो ये देखिए इतना बढ़ा है और इस बार जो है ये थोड़ा कम हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पर डिफरेंट आंकड़े हम देख लेते हैं। तो ये लाल वाला जो आप देख रहे हैं ये है हमारा fiscaldeficit। fiscaldeficit हमारा रहा है 6.8%, याद रह जाएगा। revenuedeficit हमारा रहा है 5.1%। फिर आप यहाँ देखिए तो आपका जो इफेक्टिव revenuedeficit है वो है 4.1%, ठीक है, और आपका जो, अ, primarydeficit है वो यहाँ रहा है 3.1%, ठीक है। राजकोषीय घाटा सबसे ज़्यादा कब रहा है, 9.5% यानी कि पिछले साल, अभी तो फिर भी कम हो गया 6.8%। तो ये चार्ट आप जो है एक बार देख लीजिएगा, आपको याद हो जाएगा। ये प्रतिशत आपको याद करना है, यहाँ वाले जो आपको परसेंटेज दिख रहे हैं ये परसेंटेज आपको याद रखना है, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं।
अब देखिए, अब आप यहाँ पर जितने भी आंकड़ों का जाल पढ़ेंगे ना, ये मकड़ जाल पूरा समझ में आ जाएगा आपको कि यहाँ पर इतने राजस्व प्राप्तियाँ हुई, ये इतने करोड़ का हमारा tax revenue net to centre हुआ, फिर उसके बाद में नॉन टैक्स रेवेन्यू कितना हुआ। ये टैक्स और नॉन टैक्स आप कल वाला जब वीडियो अगर आप देखेंगे जिसमें मैंने budget का स्ट्रक्चर समझाया था, वहाँ आपको समझ में आ जाएगा, तो उस वीडियो को आप ज़रूर से देखें। फिर यहाँ देखिए कैपिटल रिसिप्ट कितने हैं, कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना है, revenue deficit यहाँ पर इसने पूरा बता दिया है। ये देखिए यहाँ पर ये रहा revenue deficit, ये पाँच पॉइंट एक प्रतिशत है। फिर यहाँ पर fiscaldeficit जो है, यहाँ पर जो हम पीछे पढ़ के आए हैं, देखिए सिक्स पॉइंट एट परसेंट रहा है ना, हमने ये पढ़ा ही था जीडीपी का। फिर यहाँ पर देखिए राजकोषीय घाटा, ये भी दे दिया इसने, तीन पॉइंट पाँच प्रतिशत रहेगा। पिछले साल का कितना रहा था, नाइन पॉइंट फाइव परसेंट, ये भी हमने देख लिया है। अब है रक्षा मंत्रालय वाला, अब ये यही पढ़ना बाकी रह गया है। बाकी ये वाली जो चीज़ है, ये आंकड़े जो हैं ये आपको समझ में आ गए होंगे। मैंने सारे घाटे समझा दिए आपको, fiscaldeficit, revenuedeficit, primarydeficit, effective revenuedeficit और revenue deficit, ये सारे हमने पढ़ लिए हैं। यही इंपॉर्टेंट था budget में, ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। पहला तो ये budget का स्ट्रक्चर और दूसरा ये है कि ये जो घाटे होते हैं ये हमको समझ में आने चाहिए, ये क्लैरिटी होनी चाहिए। तो ये हमने समझ लिए हैं। अब हम आगे चलते हैं कि अब आगे इनकी क्या-क्या योजनाएँ हैं, कहाँ कितना आवंटन किया है, ये देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो ये डिफेंस के ऊपर जो इन्होंने कहा है ना कि हम इतना खर्च करेंगे ये वो, ये हमको नहीं पढ़ना है क्योंकि ये डायरेक्ट आंकड़े कोई नहीं पूछता है। अब यहाँ आ जाइए आप, यहाँ आप देखिए कि कोविड नाइन्टीन के जो भी टीके हैं, मैंने पढ़ाया था इसके बारे में, कोविशील्ड जिसको कहा गया है भारत में, जो ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका जो उसका रूप है, सीरम इंस्टीट्यूट जो पुणे वाला है उसने इसको कोविशील्ड का नाम दिया है। तो उसमें जो है पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए जो है वो खर्च किए जाएंगे, ठीक है। और इससे हमारा वैसे प्राप्तियाँ भी हो रही है क्योंकि हमने जो है कई सारे देशों के अंदर इसकी जो है वैक्सीन्स को जो है भेजा भी है। अब नेक्स्ट देखिए, जो नई प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर भारत स्वस्थ भारत योजना, आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना जो है उसके अंदर भी इन्होंने आवंटन किया है कि चौंसठ लाख करोड़ रुपए जो है वो हम इसमें खर्च करेंगे। चौंसठ करोड़ रुपए की राशि, लाख नहीं है, चौंसठ हज़ार करोड़ रुपए की राशि जो है इसमें खर्च की जाएगी। और इसके साथ ही छः वर्ष के लिए प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना को शुरू करने का इनका प्रोग्राम है। अब यहाँ पर जो है योजना इन्होंने इतनी सारी दे रखी है, लेकिन इन्होंने ठीक से नहीं समझा रखा है। मैं योजनाओं के ऊपर आपको एक चीज़ समझाती हूँ। स्कीम जो होती हैं, जो भी हमारी budget के अंदर स्कीमें होती हैं वो तीन प्रकार की होती हैं। गवर्नमेंट की जो भी स्कीम होती है तीन प्रकार की होती हैं। पहली को हम बोलते हैं सेंट्रल सेक्टर स्कीम, इसको लिख लीजिएगा आप, ये मैंने लिख तो रखा है लेकिन वो आपको समझ नहीं आएगा, इसलिए मैं जो है इसको इसी में बता रही हूँ, तो आप इसको देख लीजिएगा। पहली होती है सेंट्रल सेक्टर स्कीम। इसमें क्या होता है कि इसमें जो भी इन्वेस्टमेंट होता है वो सरकार खुद करती है। कौन करती है? केंद्र सरकार। सौ प्रतिशत इन्वेस्टमेंट केंद्र सरकार यानी सेंट्रल का ही होता है, इसको बोलते हैं सेंट्रल सेक्टर स्कीम। तो अब सौ परसेंट जो है सरकार किस में देती है? तो देखिए यूरिया में, यूरिया की जब सब्सिडी देनी होती है तो वो सरकार खुद देती है। फर्टिलाइज़र, ठीक है, उसमें सरकार खुद देती है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, ये आपने सुनी होगी, इसके अंदर वो छः हज़ार रुपये मिलते हैं हर किसान को, और कुछ हेक्टेयर भूमि का उसके अंदर है, तो उसके अंदर जो छः हज़ार रुपये मिलते हैं वो वाला जो स्कीम है वो भी क्या है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम। दूसरी प्रकार की जो स्कीम आती है उसको बोलते हैं centrally sponsored scheme, centrally sponsor scheme, sponsor scheme यानी कि जो केंद्र के द्वारा प्रायोजित होती है। लेकिन इसमें क्या होता है, जो केंद्र के द्वारा प्रायोजित होती है, यानी केंद्र तो सिर्फ प्रायोजित कर रहा है, राज्य सरकारों को भी तो पैसा देना पड़ेगा इसमें। तो ये जो होता है स्टेट के द्वारा इसमें कंट्रीब्यूशन या शेयरिंग ली जाती है। तो ये शेयरिंग अलग अलग प्रकार की होती है, जैसे पचहत्तर पच्चीस, यानी कि मान लो केंद्र सरकार पचहत्तर परसेंट दे रही है तो पच्चीस प्रतिशत राज्य सरकार देगी। कोई और गरीब राज्य है तो नाइन्टी टेन हो गया, यानी कि नब्बे प्रतिशत जो हमारी केंद्र सरकार और दस प्रतिशत जो है वहाँ की सरकार देगी। तो इस प्रकार की जो योजनाएं होती हैं उनको बोलते हैं सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स। तीसरी स्कीम जो आती है उनको बोलते हैं, अच्छा जो आपकी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम होती है इसके भी दो भाग होते हैं। दो भाग कौन कौन से, एक तो होती है core of the core, core of the core यानी कि अति महत्वपूर्ण योजना है। दूसरी होती है कोर यानी कि महत्वपूर्ण योजना। तो core of the core scheme के अंदर कौन कौन सी आती है, जैसे मनरेगा है, ठीक है, और S C S T minorities के लिए अगर कोई योजनाएं हैं तो वो सारी स्कीमें जो हैं वो कौन कौन सी होती है, core of the core scheme, और किसके अंतर्गत आती है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के अंदर। इसी के अंदर दूसरी आती है कोर स्कीम यानी कि महत्वपूर्ण स्कीम, उनमें आ जाती है जैसे आपकी स्मार्ट सिटी है, अमृत है, अमृत योजना, फिर है स्मार्ट सिटी योजना, ये सारी जो आती है ये किसमें आ जाती है, कोर स्कीम के अंदर। तो ये जो स्कीम्स का जो मैंने आपको पैटर्न बताया है इसको लिख लीजिएगा आप, और इंपॉर्टेंट है याद भी रख लीजिएगा। अब हम यहाँ पर चलते हैं जो स्कीमें इन्होंने बता रखी है। आ, हाँ ये खुशहाली के लिए इतना ही है, किसी काम का नहीं। आगे बढ़ते हैं इसमें शहरी स्वच्छ भारत मिशन 2.0, देखिए ये स्कीम जो है ये नई जारी की गई है, शहरी स्वच्छ भारत मिशन 2.0, जिसको इंग्लिश में कहेंगे अर्बन स्वच्छ भारत मिशन 2.0। तो स्वच्छ भारत मिशन तो आपको पता ही है, ओपन डिफेक्शन यानी कि खुले में शौच को लेकर के था। अब इसको और भी बढ़ाया जाएगा, इसमें कई सारी चीज़ों को जो है और इंक्लूड किया जाएगा, इसलिए अब इसमें जो और चीज़ें आएंगी उनको हम देखेंगे, लेकिन अभी के लिए तो इतना है कि इसके अंदर इतने budget का आवंटन किया गया है पाँच वर्ष की अवधि के लिए, और इसमें जो है अर्बन के लिए यानी कि शहरी क्षेत्रों के लिए ये स्कीम है। नेक्स्ट देखिए वस्त्र उद्योग में क्या है। वस्त्र उद्योग को वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धी बनाने, बड़े पैमाने पर निवेश आकर्षित करने और रोजगार सृजन को बढ़ावा देने के लिए पीएलआई यानी कि जिसको कहते हैं पीएलआई स्कीम के अलावा मेगा इन्वेस्टमेंट टेक्सटाइल पार्क्स, जिसको हम मित्रा कह रहे हैं, मेगा इन्वेस्टमेंट टेक्सटाइल पार्क नामक योजना की शुरुआत की जाएगी। और तीन वर्ष में सात वस्त्र पार्क यानी कि जिसको आप टेक्सटाइल पार्क कहते हैं उनको स्थापित किया जाएगा। तो आपसे पूछा जा सकता है कि मित्र योजना जो है वो किससे रिलेटेड है, तो टेक्सटाइल क्षेत्र से रिलेटेड है, ठीक है, कपड़ों से रिलेटेड है।
पुराने और अनुपयुक्त वाहनों को हटाने के लिए एक स्वैच्छिक वाहन स्क्रैपिंग नीति जो है, जो स्क्रैप होता है यानी कि जो खराब वाहन का जो लोहा या मटेरियल होता है उसको हटाने के लिए स्वैच्छिक वाहन स्क्रैपिंग नीति जो है वो लाई जाएगी। वायु प्रदूषण की समस्या से निपटने के लिए 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले 42 शहर केंद्रों के लिए इतने करोड़ की राशि जो है वो उपलब्ध कराई जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट है रेलवे अवसंरचना। अब रेलवे के अंदर देखिए क्या क्या किया गया है। तो रेलवे के अंदर तो देखिए भारत के लिए राष्ट्रीय रेल योजना 2030, वर्ष 2030 तक भविष्य के लिए तैयार रेलवे तंत्र जो है उसको सृजित किया जाएगा। ठीक है, और फिर तो ये ब्रॉड गेज और ये सब जो है इसका पूरा जो है विद्युतीकरण किया जाएगा। ब्रॉड गेज मार्ग किलोमीटर ये जो है इसमें इतने तक का है, ये किसी काम का नहीं, छोड़िए इसको। फिर है उज्ज्वला योजना का विस्तार कर इसमें से एक करोड़, उज्ज्वला योजना आप जानते ही हैं जिसके अंदर जो है पाइपलाइन जो है वो प्रोवाइड किया जाता है, गैस कनेक्शंस प्रोवाइड किया जाता है महिला के नाम पर। तो उज्ज्वला योजना का विस्तार कर इसमें एक करोड़ और लाभार्थियों को शामिल किया जाएगा। जम्मू कश्मीर में एक नई गैस पाइपलाइन की परियोजना जो है वो भी शुरू की जाएगी। फिर है बीमा कंपनियों में स्वीकार्य एफडीआई सीमा को 49 परसेंट से बढ़ाकर 74 परसेंट तक किया जाएगा और 2021-22 में जीवन बीमा निगम का आईपीओ भी लाया जाएगा। तो ये जो है आपका, आपको पता है पहले एफडीआई की सीमा सिर्फ 49 परसेंट थी, ये याद रखिएगा आप, ये लिखने में काम आएगा कि एफडीआई की सीमा एलआईसी में कितनी है 49 परसेंट, इसमें एमसीक्यू भी बनता है, इसको बढ़ा दिया गया है 74 परसेंट कर दिया गया है, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, नेक्स्ट है वित्त वर्ष 2021-22 में BPCL, Air India, Shipping Corporation of India, Container Corporation of India, IDBI Bank, B BEML, Pawan Hans और नीलांचल इस्पात निगम लिमिटेड सहित सार्वजनिक क्षेत्र के कई उद्यमों को विनिवेश जो है वो पूरा कर लिया जाएगा। विनिवेश यानी कि डिसइन्वेस्टमेंट, यानी कि सरकार क्या करती है, पैसा यानी कि बोरोइंग प्राप्त करने के लिए अपने जो सरकारी उपक्रम होते हैं उसमें से खुद के शेयरों को जो है वो बेच देती है, प्राइवेट सेक्टर के हाथों उसको बेच देती है, उसको कहते हैं डिसइन्वेस्टमेंट यानी कि विनिवेश। विनिवेश एक स्ट्रेटेजिक भी होता है, एक नॉर्मल भी होता है, वो हम आगे देखेंगे। नेक्स्ट देखिए, सार्वजनिक क्षेत्र के दो बैंक, दो अन्य बैंकों और एक साधारण बीमा कंपनी का निजीकरण भी वर्ष 2021-22 में पूरा करने का प्रस्ताव है, यानी कि बैंकों का निजीकरण भी यहाँ पर होगा। ठीक है, ग्रामीण बुनियादी ढांचा विकास निधि, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड, ये जो है तीस हज़ार करोड़ से बढ़ा करके इसको चालीस हज़ार करोड़ रुपए जो है वो कर दिया गया है। नेक्स्ट है ऑपरेशन ग्रीन स्कीम, इसमें क्या है तो जल्द खराब होने वाले 22 उत्पादों तक विस्तारित ताकि कृषि और संबद्ध उत्पादों में मूल्य संवर्धन को बढ़ाया जा सके। ये ऑपरेशन ग्रीन जो है ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिएगा। ऑपरेशन ग्रीन्स में जो पहले जो है टोमेटो, पोटैटो और ये जो था इन्हीं को जो है लिया गया था, और उसके बाद में जो है अब इसके अंदर 22 उत्पादों को और पेरिशेबल आइटम्स जो होते हैं यानी कि जो जल्दी ख़त्म खराब होने वाले जो चीज़ें होती है उनको और इंक्लूड किया गया है। और इससे क्या होगा कि कृषि और जो आपका कृषि है यानी कि जो एग्रीकल्चर के जो प्रोडक्ट्स हैं उनका मूल्य संवर्धन होगा, वैल्यू एडिशन उसमें बढ़ेगा। ठीक है, फिर है आधुनिक मछली बंदरगाहों और मछली उतारने वाले केंद्रों के विकास के निवेश के लिए प्रस्ताव पारित किया गया। शुरुआत में कोच्चि, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप और पेटुआ घाट पाँच मछली बंदरगाहों को अधिक गतिविधियों के केंद्र के रूप में विकसित किया जाएगा। सीवीड उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए तमिलनाडु में बहुउद्देशीय सीवीड पार्क स्थापित करने का प्रस्ताव किया गया। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सीवीड पार्क कहाँ बनाया जाएगा? तमिलनाडु में। भारत के इतिहास में पहली डिजिटल जनगणना के लिए जो है तीन हज़ार करोड़ रुपए जो है वो आवंटित किए गए हैं, ठीक है, डिजिटल जनगणना के लिए। पुर्तगाल से गोवा राज्य की स्वतंत्रता की हीरक जयंती समारोह मनाने के लिए गोवा सरकार को तीन तीन सौ करोड़ रुपए का अनुदान जो है वो दिया गया है। अब आप ये बताइएगा कि गोवा जो है नया राज्य जो है कब बना था, कौन से एक्ट के तहत बना था और कब कौन से सन में बना था और कौन सा राज्य, कौन से नंबरवार राज्य जो है वो गोवा है, ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, आपके लिए क्वेश्चन। नेक्स्ट है, असम और पश्चिम बंगाल में चाय बागानों कामगारों, विशेष रूप से महिला और उनके बच्चों के कल्याण के लिए विशेष योजना के लिए भी एक हज़ार रुपये दिए गए हैं। एनजीओ, निजी स्कूलों, राज्यों की भागीदारी में सौ नए सैनिक स्कूल स्थापित किए जाएँगे। अब देखिए ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आता है, लेकिन हाँ स्टेटमेंट ज़रूर दे सकते हैं कि सैनिक स्कूलों के लिए क्या किया गया है, कि भाई ये प्रस्ताव है कि इतने सैनिक स्कूल जो है स्थापित किए जाएँगे। जो आंकड़े होते हैं कि भाई इतना आवंटन किया गया है, इतना, ये याद कभी मत कीजिएगा, इनमें से क्वेश्चन नहीं आता है। फिर देखिए भारतीय उच्च शिक्षा आयोग की स्थापना का एक प्रस्ताव रखा गया है। यह एक छत्रक निकाय होगा जिसमें निर्धारण, प्रत्यायन, विनियमन और फंडिंग के लिए चार अलग-अलग घटक होंगे। फिर लद्दाख में उच्च शिक्षा तक पहुँच के लिए सरकार द्वारा लेह में केंद्रीय विश्वविद्यालय स्थापित करने का जो है वो प्रस्ताव किया गया है। प्रमुख भारतीय भाषाओं में शासन और नीति से संबंधित ज्ञान को उपलब्ध कराने के लिए राष्ट्रीय भाषा अनुवाद mission, national language translation mission की शुरुआत जो है वो की जाएगी। फिर है डीप ओशन मिशन, ये इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। डीप ओशन मिशन सर्वेक्षण, अन्वेषण और गहरे महासागर की जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी के संरक्षण यानी कंजर्वेशन के लिए 4000 करोड़ की व्यवस्था की गई है, ठीक है। अंतरिक्ष विभाग के तहत एक सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम new special India sorry new space India limited, ये हमने हमने जब वो पढ़ा था, समरी पढ़ी थी, उसमें भी हमने देखा था कि न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड क्या है। ये जो है अंतरिक्ष विभाग के तहत एक सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है, ठीक है, इसकी स्थापना की गई है। ये जो है इसके द्वारा P S L V C S fifty one को छोड़ा जाएगा, जो अपने साथ ब्राज़ील और अमेजोनिया उपग्रह, ब्राज़ील एंड अमेजोनिया सैटेलाइट को और कुछ भारतीय उपग्रहों यानी सैटेलाइट्स को भी जो है अंतरिक्ष में लेकर के जाएगा। तो इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। फिर अब देखिए कि और क्या-क्या प्रस्ताव इसमें किए हैं। 75 वर्ष की आयु और उससे अधिक के ऐसे पेंशन भोगी वरिष्ठ नागरिकों जिनकी आय पेंशन के अतिरिक्त केवल ब्याज से ही है, इनको आयकर की विवरणी दाखिल करने से जो है राहत प्रदान की गई है, ठीक है। इनकम टैक्स का जो स्लैब है उसको तो चेंज नहीं किया है, पहले वाला स्लैब है वो सेम स्लैब रखा है इस बार भी, ठीक है। अच्छा, इनकम टैक्स स्लैब चेंज क्यों नहीं किया करते हैं ये लोग? चेंज इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि जब स्लैब एक नॉर्मल रहता है तो उसमें क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग टैक्स भरते हैं और जैसे स्लैब आप इंक्रीज़ कर दोगे तो टैक्स की नेट से कई लोग जो है वो बाहर निकल जाते हैं, इसीलिए जो है टैक्स की स्लैब को चेंज नहीं किया है। जो वरिष्ठ नागरिक हैं हमारे 75 ईयर्स और उनसे ऊपर के, और जिनकी इनकम जो है सिर्फ और सिर्फ जो है इंटरेस्ट के ऊपर ही, यानी कि जो उनको ब्याज मिल रहा है उसी के ऊपर निर्धारित है, तो उनको जो है आयकर रिटर्न फाइल करने से जो है उनको निजात दी गई है। आयकर कार्रवाई मौजूदा छः वर्ष से तीन वर्ष करने के लिए समय सीमा में कटौती का प्रावधान है। कर अपवंचन के गंभीर मामलों में दस वर्ष तक जो है दस वर्ष तक दोबारा खोला जा सकता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आज का जो है budget पूरा। हाँ, आधा घंटे का हो चुका है budget, हमने पूरा पढ़ लिया है। कल हम पढ़ेंगे आर्थिक समीक्षा। budget में कोई विशेष चीज़ें नहीं रह गई हैं और अब हम पढ़ेंगे आर्थिक समीक्षा। अगर आपको किसी को भी budget पढ़ना हो तो आप आराम से उसको डाउनलोड कीजिए वेबसाइट से और गूगल से आप लिखिए budget 2021-22, आराम से उसको पढ़िए, एक बार रिवाइज देख लीजिए क्या क्या है क्या क्या नहीं है। लेकिन हाँ, budget के अंदर आपको कुछ ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा, आंकड़े ही मिलेंगे कि यहाँ पर हमने पैंतीस हज़ार करोड़ खर्च कर दिए, यहाँ दस लाख करोड़ खर्च कर दिए, तो वो आपके लिए इतना important exam point of view से है नहीं। आपकी तसल्ली के लिए अगर आप देखना चाहें तो आप उसको डाउनलोड करके देख लीजिए, लेकिन इसमें जो चीज़ें पढ़ी है उससे ज़्यादा उसमें budget में देखने लायक कोई चीज़ है नहीं, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट आर्थिक समीक्षा। आर्थिक समीक्षा में क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता दूंगी। इतना समय नहीं लगेगा, समय इसीलिए लग रहा है क्योंकि हम चीज़ों को बहुत गहराई से पढ़ रहे हैं। फिर हम पढ़ेंगे राजस्थान का budget, और फिर तो देखिए नॉर्मल चीज़ें हैं जो कि आप पुरस्कार सम्मान है वो तो एक दिन का काम है, उसको कंप्लीट कर लेंगे। तो सब्र के साथ आप बैठे रहिए और नई नई चीज़ों को जानने के लिए जो है आप थोड़ा इंतज़ार कीजिए ताकि हम जो है अच्छी से क्वालिटी वाइज स्टडी जो है आपके लिए ला सकें। वरना इसमें से पढ़ाना तो कौन सा मुश्किल है कि fiscaldeficit ये है, राजकोषीय घाटा ये है, देख लीजिए इसके अंदर ये लिखा है, देख लीजिए, बस बात ख़त्म। लेकिन जब हम उसको डिटेल में पढ़ते हैं तो थोड़ा सा समय लगता है। तो आपको इतने समय का जो आपने बैठ करके आपने देखा है उसके लिए आपका भी धन्यवाद। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, all the very best to all.